तो आज का वीडियो होने वाला है टी-वेज की दरफ से आने वाली RTR3Tron के बारे में तो बहुत अप लोगोंने तो आज बात कर लेते हैं RTR Threaten के बारे में तो टीवेस के तरफ से लॉंच होई निूली बाइक आयगा है तो यहार काफी सांदार बाइक ही मिल जाती है आपको पूरे फीचर मिल जाते हैं आपको जो एक प्रोपर स्पोर्ट बाइक मिल जाते हैं यह लगवक 3 लाग अजार में आती है कानपुर में तो लगवक 2,80,000 से लेके 3,500,000 में आपको इसके सारे वरेंट मिल जाएंगे और अगर आप से इसमें पाक लेना चाहेंगे तो वह भी 10,000 रुप 10,000 रुप इंदर ही आपको सब कुछ मिल जाने वाला है तो की टीम की 390 से काफी जयदा कम प्राइज मिलने वाली है तो आला कि पावर भी कम है तो प्राइज भी ज्यादा डिफरेंस हाई है लगबक साठ से पैसर डिजार रुपए का डिफरेंस मिल जाता है आपको टीवेस की आर्टी आर ठीटन में और केटीम की 390 में तो बात करें इसके मेन सिविल बजाए आप इसे बुक कर लें तो वह ज्यादा वैल्य फॉर मनी रहेगा ज्यादा पावर ज्यादा फीचर ज्यादा परफार्मेंस और बहतरी इनलोग तो आपको डिजार करना को कौनसी बाइक लेनी है तो चलिए इस बाइक के बारे में शुरू करते है तो इसमें मिल ज ही यह वही दिख जीविप्टी में आपको 30 भीच्प आवर मिलते है और 35 भीच्प गी पावर तो थीन हजार के डिफरेंस मेर्श मेरा आपको इतना सारी फीचर मिल जाते हैं देखने के लिए तो यह काफी जयदा वैल्य मनी रहेगी तो आंग बंद करके आप इसको ले सकत में मगए वह लिजिए और बात करते हैं एक तो इसमें साव भाइं सारे ही मिल जाते हैं मगद आ यहीं बता हैं मिल और रिबाउंडनिंग सब्देटीपनियम में और अलमूनियम स्विंगा मिलता है और रेयर में भी अर्जेस्टिबल डव्यूपी के वह मोनो सॉक्स मिल जाते हैं तो वह काफी अच्छी बात है और सेफटी की बात करें तो डूबल चैनल एवियस इस बाइक में मिल जाता है तो काफी सांधार बड़किंग में होने वाली ह वह आ और प्रेंडप्रेंटि में त्रींड्यज को डिस मिलती और रेयर नहीं वह मिल जाती है सेवेंटीन इन्च के बैतरीन दिखने वाली अलवाज मिल जाते हैं और बात करें ज्यामुआ की की बाइक है आपको लगबग सेम ही टायर साइज देखने लिए मिलता है और 125 के के बारे में क्या ही कहना उसमें भी आपको 200 सक्षन का टार मिलता है रेहर में और फ्रेंड में 110 सक्षन का मिल जाता है तो भाई समझ रहे हैं मतलब एक सो पच्छी सी से लेकर 300-400 की के टेगरी मे सेम ही टायर सक्षन देखने मिलता है तो एक अडवांटेज आपके ग्रिप के लिए और बात करते हैं सीट हाइट के बारे में तो 800 mm की सीट हाइट देखने नहीं मिल जाती है तो 55 के उपर ही है है तो आपके लिए चलाने में और बात करें करवेट की तो 169 kg का करवेट है औ चलाने में आपको अच्छा मॉडल लेंगे तो इसमें आपको लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं मिल जाता है और डानेमिक से मतलब है आपकी सपीड कम है तो कम ब्राइट जैसे श्मीड तो ज़्यादा ब्राइट हो जाएगी मतलब आपकी स्पीड को सेंस करके लाइट तेजदी में हो जाएगी तो इसमें एक डेडिकेटड वीडियो मनाएंगे हम लोग और टेल लाइट में भी यही सीन है अगर पैनिक ब्रेकिंग करेंगे आप तो लाइट बिलिंग करेगी मतलब लुपर लुपर करेगी जो होता है और बात करते हैं फीचर के बारे में तो gond mijland डाता है आपको कुछ फ्रटर की बात होगी और दीधकर से बुक्री मिल nåट विए लिए met zoom कोई और दीध चले Politico Please क्तव कोई नहीं जाएगा आपके सोene Ay तो लिएक डेका मिल जाता है और 169 केजी का कर्वेट डेक्स याथ प्र तो पावल डूबे रिस बी काफ़ी जदा सांदार होने वाला जदा वेट नहीं इस बाइक में नॉर्मलिग वार जितनी आती है लागबग उतने में ही इसका वेट है और बात के लिए इसके माइलस की बारे में तो 30 का माइलश देने वाली बाइक स्थी पर दे जाए में एक् इतना दे रहे हैं तो प्रीमियम नष्प भी उस बाइक में इतनी है और इसमें पिलकुल टीफ्टी डिस्प्ले मिलता इसमें आपको सारे फीचर भर भर गे मिल जाते हैं वाई क्रोस कंट्रोल लो चाहे जो लो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी लो सब कुछ भरा पड़ाया पुरा मोबाइल लग दिया गया इसा लगता है तीन तीन राइडिंग मोड्स लो भाई मतलब थर्डी फाइब एच्पी की पावर में जो करना असर डिवाइड बाई कल डालो रेनोड अर्बन मोड ट्रैक मोड और सुपर मोटो मिलता है मतलब पिछला टायर गया बंद कर लो रहां प्रिट्रिफ्ट मारो मतलब समझ तरह पावर इतनी काम है उससे मतलब नहीं फीचर किते दे रहा है मतलब यही कहां मगर एंजन में कर दिया होता है तो देने के बजा है तो देखना पड़ेगा बागी बात करें प्राइजिंग के तो 30,000,000 तर जाती है उसकी प्राइजिंग तो बाई 30,000 कम में मिल लए आपको वही सेम इंजन है तो क्यों ले वाई उसको इस पर जाईए और आपको फेरिंग चाहिए तो आर आर थेटन में जाओ तो इस वीडियो में इतना ही जाते जाते जा कमंट शेर का बटन दबाते जाओ मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तिल दन बाई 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 राइट से राइडाट